मुक्यबंतरी पुशकर सिंग धामी काशिपूर पहुचे जहां उन्होंने काशिपूर को बड़ी स्वकाती। इस मौके बार सिंग धामी ने कहा कि हम जो संकल्प लेते हैं उसे पूरा करते हैं। प्लेट्स बनाए गई हैं कि सरकार से बैटिक की गई हैं। भर तरीके से कुरी दिवारों के साथ संजा की गई है। आगे आने वाले समय के लिए यह एक मॉडल के रूप में यहां पर यह काम करेगा। आप लोगों से करकार की भी अपनी एक सिम्मा होती है। और सरकार भी आपी की होती है। सरकार कोई अलग नहीं है। आप लोग जो काम करते हैं वही सरकार आड़ी बढ़ाती है। सरकार आपकी सरकार है। कोई भी समाज में बड़ा काम होता है। कोई भी समाज में मनिवर्तन होता है। कोई नया काम होता है। यह समाज में कोई बड़ा सुभार होता है। तो उस काम पे समाज के लुग की बहुत बड़ी बहुता है। कि शर्कार के शर्कार की अपनी लिट है कि शर्कार एक स्रुबात red ना मगरते हैं अप्रॉत-ब आजिता है और जिसे reinforcements बांतर लुब से turn पार भाजबा सरकार वनियें, तोगे हम लोगों अरे लिया है! कर स Зап done मुटरी आघ्ये नेतवत्र मारियत्रमोटी जी के नितवत्तु मैं। हम आज प्राड़ों प्राण से काम करें। और जो भी संकल मैंने लिये हैं उन सारे संकल को पुगा करिए जैसे ने हमें जाए हुआ है ना कि हम नए सरकार के सपत णिरण होते ही है कुझ रखंड के अंदर शवी लोग लें है जाए वो किसी घर्म का हो किसी मजब का हों किसी संपरदायता हो सब के ले हम एक समार कानूं लाएंगे जब़ा नारिक सहिता है उत्रागंड के अंदर हम लादू करें और उस काम के हमने सुरुवात कर दी है पहला हमने जो अपना मत्री मंदल की पहरी बैठक रही थी उस बैठक में हमने सर्व सम्मती से इसको पारिप कर गिया है कि एक जो बिदी के विशे सके होंगे जानकार होंगे स्टेक होल्डर उन स और ड्रापि त्यार होगा जो हमारे बहुत ही चाटा लोग की देखरें के एक ड्राप से त्यार होते ही हमारा विदी व्भाग, हमारा ल्याई व्भाग इसको अच्छी तरग से देखेगा और देखने के बाद उत्राखन रातिये के अंदर ये कानून हम लातू و Krud उत्रखन कॉंग्रेस में नेता पृतिपाक्ष और अध्यक्ष के चैन के बाद पाटी के धार चूला विधायक हरिश्थामी लगतार बयान बासी कर रही है जिसे कॉंग्रेस सहच महसूस कर रही है वही अब हरिश्थामी के फेस्बुक पर डाले गए एक वीडियो में उनके बयान ने स्ताफ कर दिया कि कॉंग्रेस को जल्द ही दल बदल का एक और बड़ा जटका लग सकता है कॉंग्रेस में लगतार नेता पृतिपक्ष और अध्यक्ष चैन के बाद से ऐसी अटकले लगाई जा रही है कि कुछ नाराज विधायक पार्टी छोड़ सकते हैं वही अब हरिश्थामी के वीडियो ने कॉंग्रेस पार्टी में एक बार फिर से खलबली मचा दी है वीडियो में हरिश्थामी अपने विधान सवाश्यत्र में समर्थकों के साथ में बाचीत करते हुए नसर आ रही है हरिश्थामी अपने समर्थकों से कह रहे हैं कि उन्हें जंता ने विधायक बनाया है इसलिए अपनी सीट छोड़ने से पहले वेजंता के बीच पहुचकर ही सीट छोड़ने पर निर्णा लेंगे साथी धामी ने डम भरते हुए कहा कि वो साल 2027 में कॉंग्रस पार्टी से चुनाप नहीं लड़ेंगे आप लोगों ने बनाया मां आपके बीच आऊंगा आप से पूछे लिए जब तक आपको नहीं पूछूंगा आप लोगों को तब तक मैं सीट छोड़ने लेकिन इतना जरूर है कि मैं आज घोश्रा कर रहा हूं कि 27 का चुनाप कांगरिस की सरकार बंद भी रही होगी मैं कां देश में बीचिपी संगठन इससर पर कई तरह के बदलाफ करने की तैयारी में हैं हाली में दिली में बीचिपी हाई गमान के साथ हुई बैठक के बादlerin इस बात संग्राट के सामने आ रही हैं कि पार्टी के परदीश अध्यक्शमदन काश्चिक ने इस बात की तस्दीक की है कि कौशिक ने कहा कि हाई कमान के साथ हुई बैठक में पार्टी संगठन के अंदर कई बदलाफ को लेकर मंधन हुआ पार्टी के अंदर संगठनात्मा के सर पर भी बदलाफ हो सकते हैं इस पर अभी वर्क चलना है कि हम लोग जब दिल्ली बैठे थे तो वहां इस परकार की चर्चा आई थी कि संगठन की दरश्टी से कुछ जिलों को बढ़ाने के अवसकता है खास तोर पर जो बड़े जिले हैं जहां पर इधान सवाएं पांच या उससे ज़्यादा है तो इस पर कार का एक होम वर्क हम लोग कर रहे हैं जल्दी इस पर कुछ नितिकत मेहने होगा तब इसको आगे बढ़ाएं मुक्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने जहांगीर पूरी और हरिद्वार के रुड़की में हुई हिंसा पार बयान दिया शोभा यात्रा पर पत्राव की घटाओं को निन्दनी बताया उत्राखंड के भगवान पूर में हुई हिंसा पर दूश्यों के खिलाब सक्त कारवाई करने के निर्देश भी जारी किये जहांगीर पूरी हो या उत्राखंड के रुड़की के समीप वाले गाउं में हुए हैं दोनु जगह पर बहुत सक्ती होनी चाहिए और इस परकार की घटना की जितनी निन्दा के जाए उतनी कम है इस परकार से धार्मी कुनमात फैलाना जो है देश के हितमे नहीं किसी के भी हितमे नहीं है और हमने उत्राखंड के अंदर घटना हुई है हमने इसको सक्ती से लिया है कानून बेवस्ता जो है वहाँ पर बनी रहे उसके लिए कानून अपना काम फीक तरीके से वहाँ पर क उत्कारवाई करने के लिए का उत्राखंड में आज से स्वास्त मेलों की शुरुवात की गए प्रदेश के सभी विकास खंडों में स्वास्त मेलों का आयचन क्या क्या आपको बता दे कि आईश्पायन भारत यूस्ट्रा की चौथी वर्षगाठ पर ब्लॉक के सर ये स्व स्वास्त मंतरी डॉक्टर धन सिंग ने रायपूर ब्लॉक पहुच कर मेलों का आयचन क्या मिले में तमाम तरह की जाच और परामरश की सुविधा उपलब्द कराए गई वहीं इस मौके पार सीमो डॉक्टर मनोज उप्रेती रायपूर अस्पताल के सीमस डॉक्टर पीए को निश्चुल्क स्वास्ट सुई धाओं का भी लाब दिया जा रहा है ये तीन तस्फीरें आपको दुखा रहे हैं पहली तस्फीर अल्मोरा से है दूसरी चमूली से है तो वही तीसरी तस्फीर पॉड़ी से है सभी विकास खंडों में स्वास्तमेले का आयशन किया गया और साथी लोगों को जाकरूप भी किया गया और तमाम सुविधाएं उपलब्ध भी कराई गई पूरे भारत में चल गया है मानुनिय परदानमंतिय जी गाइडिंस में और इसमें हमारा यह है कि हम स्रवां यहीं रूप से मरूजों का निमारान करें उनकी समस्यां को निमारान करें इस जैसे सबसे पहले हेल्थ कार्ड जिनका नहीं है के हल्ट कार्ड बनाए जाएगा एक यूनिक आईडी जनरेट की जाएगी और मेन बात है इसमें हमें बीमारियों से बचाने के उपाए पहले बताने हैं प्रिविंशन आप डिजीज ताकि बीमारियां फैले ना उनको पहले रोग दिया जाए होने से प्रिविंशन इस बेट ने स्वेस के बारे में तो इसका हमारा प्रमुक फाहů दैस है नए इस, बीलालियों का इसा किया जा घए है साथमेले मियां का इलाच क्या जाएगा साथ में आपगो का जाएगा in अन्य जो स्पेशलिस्त होंगे, वो इस ब्लॉक्स तर ये स्वास्त अमेले को फुस्ट रहेंगे और सम्मधित जो हमारे विशेतर की विदायरगण है, मंदरीगण है, इतके उपस्लिकिए में इसका शुबारपन किया जा रहा है मैं उम्मीद करता हो कि समस्त आम नागरिग विशास्त मेले में आकर अपनी स्वास्त समध समस्त का समादान करने के विए आगे आएंगे और हमारी चिकित सक्ति उनका सही तई कि समादान करते हुए उनको मजद करने का परया सिबूरेगण है इसमें मंसा साथ है कि सरकार की जो योजनाई है, स्वास्ते सम्में रहे हैं, आज मेरे विधानसवा में हमारे साल्दे ब्लॉग के मैं सल्ट मेले का स्वास्त मेले का योजन किया गया है, जिसमें सभी टेस्ट फ्री हैं, और अच्छे क्योंकि अलमोडा और हजवानी से भी डॉक्टर्स को बुलाया गया, ग्याने लगे स्वास्तियादी स्वास्त लगाए गया है, और सभी को इस सुईदा करालाम मेलेक्स के लिए हमारा पूरा प्रियास, और इसका सुपरम किया है, और 21 तारिकों देवैल स्वास देहरदूर में रास्टी क्रषी मुक्ति दिवस पर कारिक्रम का आयशन किया आपको बताने किस कारिक्रम का श्वभारम स्वासимиन्ध्री दवा दी चाहिए जिसमें एक साल में उन्नेस साल के हर बच्चे को दवा देने का लक्ष रखा गया अगर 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 ते तालिस लाक बच्चों को हमा ते जो कि नासर दौई तो हमारा दाष्टिक क्रेमि मत दौश जो है और इसमें हमलों एक से उन्नी साल के बच्चों को जो है अल्वन्ड़ा जो जो इसको दो दवाई दी जाती है और यह हमलों का साल में दो बार होता है और इसमें हमारे कम से कम लगभग 43.55 लाक्स बच्चों को जो है दवाई पिलाई जाएगी और जो हमारे एक साल से लेकर जो दो साल के बच्चों को है वो आधी गोली दी जाएगी और दो साल से लेके 19 साल के बच्चों को एक गोली चलाई जाएगी। करेंगे साथी जन सरोकारों से जुड़े भुद्दो को भी गंभीरता से सदन में रखेंगे। साथी कमान ने यह सपालारी को के दायत दिया है। जिमिदारी दिये है। तो मेरे जिमिदारी है कि मैं में परिवार को। कुद्राखन के पंचायती राजमंत्री सत्पाल महराज ने पंचायतों को सशक्त करने के लिए कई एतिहासिक नड़े लिया। आपको बता दे कि सत्पाल महराज ने प्रदेश के ब्लॉक प्रमोक संगटनों के मांगो पर बड़ा फैसला लेते हुए ब्लॉक प्रमोकों को विकास कंड अधिकारे की एसी आर लिखने का अधिकार दिये चाने का इतिहासिक नड़े लिया। साथी पंचायतों को सशक्त बनाने के लिए पंडित दियाल, मीनी, सचिवाले इस्थापित करने के भी खुशना किये तो वहीं पंचायतों को मस्पूत करने के लिए खाई पामर कमिटी का अगठन करने के भी बात कहिए। केदारनाथ धाम में इन दिनों मौसम ने अपना मिजास बदर लिया है। धाम के आसपास के कई लाकों में एक हपते से रुक रुक कर बर्फबारी का दौर चारी है। वही इस बर्फबारी ने प्रिशासन की टेंशन बढ़ा दी है। साथ में हो रही बर्फबारी के चलते यात्रा तयारियों को पूरा करने में परिशानिया भी हो रही है। चार धाम यात्रा शुरू होने से पहले उतराखंड में गैर हिंदूों के प्रवेश पर प्रतिबंद लगाने की मांग उठने लगी है। शंक्राच्वारे परिश्वत के अध्याक्ष और शांभवी धाम पिठाधीश्वार स्वामी आनन स्वरूप ने उत्राखन सरकार से गैर हिंदू के प्रवेश पर प्रतिबंद लगाने की मांग की आपको बता दी किसी कड़ी में उन्होंने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग धामे को पत्र भी लिखा स्वामी आनन स्वरूप का कहना है कि देव भूमी उत्राखन हिंदू की जन्म भूमी और रिश्यू की तपो इस्थली है यसलिए उनकी मांग है कि सरकार चारधाम यात्रा के दौरान उत्राखन में गैर हिंदू के प्रवेश पर प्रतिबंद नहीं होती तो उनकी काली सीना से जुड़े कारिकरता खुद चिनहित कर काम करना शुरू करेंगे मुत्राखन के मुक्षमंतरी उश्कर सिंग धामी जी को पत्र लिखा है कि इसको पे ततकाल लाइसेंस बने प्रवेश पत्र बने और जिनके पास गैर हिंदूओं का प्रवेश हो चाहे हो मुसलमान हो यहूद हो और जितने भी विदेशी धर्म वाले लोग है उन सब को तत काल प्रतिबंदित किया जाए और प्रतिबंदित नहीं किया जाएगा तो काली शेना के लोग स्वैम खड़े हो करके उनका आईडी कार्ट शेक करने का काम करेंगे कि यह प्रदेश यह देश किसी के बाप का नहीं है और यह हिमाले हमारा मंदिर है उसको बचाना हमारा धर है चारधाम यात्रा की दोरान या किदारनाथ यात्रा के दोरान एक भी गोड़े वाला वहां अब दिखना नहीं चाहिए नहीं तो हमारे पैसे पर पल करके हमारे ही गरदन काटी जा रही है हमारे ही जुलूसों पर हमले हो रहे हैं यह कब तक ब्रदास्त किया जाएगा प्रदेश पे 3 मय से 4 धाम यातरा की श्रुवात होने जा रही है ऐसे में 4 धाम यातरा को लेकर सुबे के स्वास्थ विभाग ने भी अपनी कमर कस ली है स्वास्थ सचेव डॉक्टर पंकच पांडे की माने तो इस बार यातरा के लिए विभाग पूरी तरह से तयार है तिन गुना सादा उक्सिजन स्लेंडर खरीदे गए हैं देखे चारधाम के लिए हम लोग पहले से हमने अपनी कमर कस ली है पूरी तरह से हम लोग तयार हैं जो पिछले सालों में दिक्कते आई हैं उक्सिजन की जो प्रॉलम्स आती थी उसके लिए हम लोग ने एक्स्ट्रा त्यारी कर ली हैं कोबिट को देखते हुए हम लोग ने काफी सारे उक्सिजन के प्लांट्स लगाए हैं काफी सारे सिलिंडर हमने तीन मुना खरीद लिए अपने सिलिंडर तो वो हर जिंगा लगा रहे हैं इसके अलावा एक चीज आती है कि हाइफ प्लेंर से आते हैं अपने फिजिशन को पन 1-5 दिन के ट्रेंग करवा रहे हैं या हमारे फिजिशन्स को अस तरब के लिए both लोग हाइफ पॉरी तरह से नाभी है कि इसके अलावा कासी का इश्यू हाता है कि हाट में काहीं मोगों नाची तो कार्डियोलोजी की भी ट्रेनिंग हम लोग अपने कुछ पूजिशन को करा रहे हैं प्राइवेट संस्थाओं के माध्यम से तो कार्डियोलोजी और हाई अल्टिटूट सिक्नेस दोनों से निपटने के लिए हम लोग बेटर प्रपेर होंगे इस साल तो मुझे लगता कि चार धाम यात्रा में हम बहतर सुझाएं पब्लिक को दे पाएंगे ननिताल हाई कोट ने नगरपाली का ननिताल नगरशेत्र के सभी पार्किंगों का ठेका बिना टेंडर निकाले पुराने ठेकेदारों को दिये जाने के खिलाफ दार्याशिका पर सुनवाई कि आपको बता दे कि पहले हुई सुनवाई के दौरान कोट ने बिना टेंडर निकाले इनी ठेकेदारों के दिये गए ठेकों को नियमा वाली पेश करने को कहा था लेकिन नगरपाली का उसे पेश नहीं कर पाई यह मैटर था नगरपालिका का नगरपालिका ने व्रिदी कर दी थी तोल प्लाजा डिय से पार्किंग बिडी पार्किंग बारा पत्तर पारकिंग अंडा मार्केट पार्किंग पर 20 परसन वृद्धी के साथ इनको एक साल का आगे बढ़ा दिया था कॉंटेक्ट बीना किसी नियम कानून के कोट ने इन से आज बोला था कि आज हमें नियम कानून दिखा है जिसके अंतरगत उन्होंने ये एक साल की विर्दी में इनको दिया था और आज कोट में वो नही कि अपना पक्ष रखा था कि 20 परसन वृद्धी नियम के आनूसान नहीं है और ये नहीं बढ़ाए जाए तो उनका एक ओडर आया उन्होंने रिट डाली है यहां कोट में जो बाद में सुनी जाएगी और जिसके अंतरगत ओडर किया जाएगा अभी हाल फिलाल इसमें चोरी की घटना सामने आई है, चोरी की घटना से निगम प्रिश्वासन में हड कम पच गया, शनिवार देर रात चोरों ने नगर आयउक्त सायक और अकाउंट डिपार्टमेंट के ताले तोड़ कर अलमाली में रखी, कई खांगाल डाली चोरी की घटना की जानकारी निग बियार भीले उड़े मौके पर पहुंची पोलिस ने पूरे मामरी की जाच शुरू कर दिये कि हम लोगों को अभी सुबह प्रातर नौ बज़े संग्यान में आठ बज़े के बाद आया है मुझे नौ बज़े के बाद आया है तो जैसे शुजना मिली हम लोगों है आफिस में आया थे पांस ताले तूटे हुए हैं आफिस के और इसकी ज्यात चल लए है पुलिस वाले आ गए हैं लोग इसकी पैम्रे से अपना देख रहे हैं अभी तो संग्यान में नहीं आया कि क् पत्रावली के मश्चत से आया था है तो जैसे चौकिन चार्ज वहां पर भीजा तो चौकिन चार्ज ने अपने जो फिजिकल इंस्पेक्शन वहां पर है उस पर देखा कि वहां दो तिन ताले टोटे हैं और सीसी टीवी में ये बात कवर भी हो रही कि कोई वेक्ति वहां क सीसी टीवी में और सर्च कर रहे हैं जो वहां के करमेचारी उन्हें पूस्ता की जाएगी और जैसा मुझे एमेने साब ने बता कि वह एक चौकिदार भी रात को रखते हैं तो इन सब पूस्ता के बाद चीज़े क्लियर हुपाएंगे हरिद्वार में विजिलेंस की टीम ने उर्जा निगम के स्टियो को रिश्वत लेते हुए पकड़ा आपको बता दे कि विजिलेंस की टीम ने स्टियो को बीस हजार के रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफतार किया टीम को शिकायत पिली थी कि स्टियो ने जग्च पहुच कर शिकाज तर्च कर आई जिसके बाद टीमे आरोपी स्टीओ को पकड़ने के लिए जाल बिछाया और सबस्टीशन पहुच कर कारवाई करते हुए स्टीओ संदीप शर्मा को रंगे हातों गिरफतार क्या क्या अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें